हेलो नमस्कार प्यारे बच्चों, अभी इस वीडियो में हम स्टेप बाय स्टेप divide करना सीखेंगे। तो 76 बाई एट को कैलकुलेट करेंगे। बच्चों अपना आठ का भाग हम कब दे पाएंगे? जब दी गई संख्या क्या हो, आठ से बड़ी हो। क्या ये आठ से बड़ी है? यस। अब देखिए यहाँ पर हमने पहले एक अंक को लेकर देखा क्या आठ से बड़ी है, नहीं है, तो फिर अगला अंक शामिल किया। तो इस प्रकार से आप अपना स्टेप बाय स्टेप divide कीजिए। एक अंक को लेने पर आठ से कौन सी बड़ी हो सकती है संख्या, देखिए क्या देखते हैं, या तो आठ के बराबर होती तो भी भाग चला जाता है, यदि एक अंक को लेने पर आठ होता तो भाग एक बार चला जाता, नौ होता तो भी भाग चला जाता, फिर अगले स्टेप में अगले अंक को काम में लेना पड़ता। यदि आठ से छोटी है तो फिर हमें इसी समय अगले अंक को सम्मिलित करके अपना आठ का भाग शुरू करना है। तो यहाँ पर हमें दोनों अंकों को साथ लेकर चलना पड़ेगा। कितना बन रहा है? Seventy six. अब देखिए इसको ध्यान में रखते हुए हम आठ का पहाड़ा कितनी बार लें कि इससे बड़ा ना आए। देखिए हम आठ का पहाड़ा लिखते हैं, एक आठों आठों, बे आठा सोलह, तीन आठा चौबीस, ऐसे करके नौ आठा कितना आता है बहत्तर। कितनी बार? नौ बार। अधिकतम कहाँ तक लेना होता है? नौ तक लेना है। नौ को लेने पर इससे बड़ा नहीं आ रहा है, मतलब ठीक है। फिर हम इसको घटाते हैं, कितना आगे चार। उसके बाद आगे divide करने के लिए यहाँ पर हम पॉइंट लेंगे और इसके साथ जीरो आ जाएगा। देखिए आठ का पहाड़ा हम पाँच बार लेते हैं, आठ पंजा कितना होता है? चालीस होता है, जो कि हमें यहाँ चाहिए। कितना आ गया? चालीस। उसके बाद इसको घटाना है, कितना आ गया? जीरो। ये क्या बन गया आपका भागफल। इसके बराबर हम अपना क्या लिखते हैं? भागफल लिखते हैं। सेवेंटी सिक्स बाई एट कितना आ गया? नाइन पॉइंट फाइव आ गया। ओके, धन्यवाद।